अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही अलग और मज़ेदार samosa recipe. तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने तीन से चार आलू बॉईल कर लिया था, उसे मैश कर लिया है। One teaspoon chilli flakes, one teaspoon काली मिर्च powder, one teaspoon chicken powder, तीन से चार बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, हाफ़ टी स्पून नमक। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास चिकन पाउडर नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकती हैं, उसकी जगह पाव भाजी मसाला का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अंदर ऐड कर देंगे एक बारीक चॉप की हुई प्याज और अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसे एक साइड पे रख देंगे। इधर मैंने लिया है डेढ़ कप मैदा, एक कप, आधा कप और लिया है, यानी डेढ़ कप मैदा लिया है, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, टू टेबल स्पून ऑयल। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक अच्छा सा मोयन बना के तैयार करेंगे, जैसा कि हम समोसे के लिए बनाते हैं सेम वैसे ही बनाना है। इसके बाद मैंने एक अच्छा सा आटा बना के तैयार कर लिया है। डो को ज़्यादा हार्ड या ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, तो इसे हम कवर करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। इधर वन टेबल स्पून मैंने लिया था मैदा, थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से एक घोल तैयार कर लिया है। इसे एक साइड पे रखेंगे। अब इधर हम लेंगे डो को हाथों पे एक पेड़ा बना के तैयार करेंगे और एक अच्छी सी रोटी बना लेंगे। तो दोस्तों ये recipe बहुत ही आसानी से बनती है और काफ़ी डिज़ाइनदार बनती है, देखने में भी काफ़ी मज़े की लगती है। एक ही तरह का समोसा खाते खाते बोर हो गए हैं तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही क्रिस्पी बनता है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैंने इसे लंबाई में कट कर लिया है। अब जैसे कि प्लस की साइन होती है वैसे ही कर लेना है। तो दोस्तों बीच में अब हम पैटी रखेंगे। पैटी को ज़्यादा थिक नहीं बनाना है, हल्का पतली रखना है। उसके बाद मैंने अंडे को बॉईल कर लिया था और बीच से कट कर लिया है गोल शेप में। इधर मैंने मैदे और पानी का जो घोल बना के तैयार किया था उसे साइड साइड पे लगा देंगे ताकि ये एक दूसरे से अच्छे से जुड़ जाएं, खुले नहीं। अब इधर मैंने नाइफ़ की हेल्प से पतली पतली सी पट्टी साइज़ का कट कर लिया है दोनों साइड में। पहले एक साइड की उठाएंगे और आपस में अच्छे से जोड़ लेंगे। तो इसे अच्छे से करना है ताकि ये खुले नहीं, वरना अगर आप चिपकाएंगे नहीं इसे, ये ग्लू की जगह काम करता है, इसे नहीं लगाएंगे तो ये पैन में जाते ही खुल सकती है। तो मैंने इसे अच्छे से कवर कर दिया है। फिर से हम मैदे और पानी का घोल लगाएंगे ताकि ये जो पट्टी हम ऊपर से लगाएं वो आपस में जुड़ जाए। तो मैं इसे स्पून की हेल्प से लगा रही हूँ, अगर आप चाहें तो ब्रश या फिंगर की हेल्प से भी लगा सकती हैं। तो पहले हम इधर की पट्टी को उठाएंगे, दूसरी साइड की पट्टी को उठाएंगे।
सेम यही प्रोसेस करेंगे। तो आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी डिज़ाइन बनके तैयार हो रही है। तो दोस्तों एक बात याद दिला दूँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँचे सबसे पहले। फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो है ना दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार और यूनिक recipe, आप इसे बहुत ही आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो ये डिज़ाइन आपको कैसी लग रही है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस iftar इसे ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो बाकी पैटी भी इसी तरीके से बना के तैयार कर लेते हैं। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, जो कि अच्छे से गर्म है। मीडियम गर्म रख रखना है, ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं चाहिए। उसके बाद वन बाई वन करके पैटी डाल देंगे। पैन में जितना स्पेस हो आप उसी हिसाब से पैटी को डालिएगा। तो देखिए दोस्तों, ऊपर से मैंने थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। अब इसे हम एक से डेढ़ मिनट के बाद पलट देंगे। तो आप देख रहे हैं नीचे अच्छे से क्रिस्प हो गया है। अब दूसरे साइड भी अच्छे से कुक कर लेंगे। तो दोस्तों ये प्रोसेस हमें बहुत जल्दबाजी में नहीं करना है, वरना ये जो recipe है अंदर से कच्ची रहेगी, ऊपर से क्रिस्प हो जाएगी। इसी इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि अच्छे से क्रिस्पी बने। जैसे कि हम समोसे को अच्छे से फ्राई करते हैं वैसे ही करना है। और जब ये अच्छे से कुक हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम हाई करना है और कलर आने तक के लिए इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखिए दोस्तों ये अच्छे से फ्राई हो गई है, कितना अच्छा सा कलर आया है। इसे फ्राई करने में पाँच से सात मिनट लगे हैं हमें। तो कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। तो चलिए अब हम इसे कर लेते हैं सर्व। तो ये डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लग रही है, फ्राई होने के बाद और भी खिल कर आ रही है कि आपने जो डिज़ाइन बनाया था काफ़ी अच्छी लग रही है। तो मैंने इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर दिया है। तो दोस्तों मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ जो चीज़ें आपके घर में अवेलेबल हो उन्हीं से आप अच्छी से अच्छी recipe बना के तैयार कर सकें और फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय कर सकें। तो दोस्तों मेरी मेहनत थोड़ा सा भी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और लाइक कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाल्लाह अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।